गूगल मैप्स पर बनी हुई फेक लिस्टिंग्स या आपके Competitors की ऐसी लिस्टिंग्स जिनके नाम में कीवर्ड्स हैं, उनको हटाने या ठीक करने के लिए एक या दो नहीं बल्कि तीन तरीके हैं। पहले के बारे में आप हर जगह पढ़ते होंगे, दूसरे के बारे में गूगल माई बिजनेस कम्युनिटी में बताया जाता है और इवन हमने इस चैनल पर भी कई बार उसे मेंशन किया है। लेकिन थर्ड तरीका काफ़ी कम लोगों को पता है, भरोसा करके बता रहा हूँ, इस वीडियो को शेयर करके सबको मत बता देना। Hello everyone, I am Amit Tiwari for Amit Tiwari dot net और इस चैनल पर हम बात करते हैं SEO, local SEO, PPC और ब्रांडिंग के बारे में। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें और अगर आप ऑलरेडी सब्सक्राइब हैं तो इस वीडियो को अपने सोशल मीडिया प्रोफाइल्स पर जरूर शेयर करें। गूगल मैप्स पर फेक लिस्टिंग्स की भरमार है और ये फेक लिस्टिंग्स जितनी ज़्यादा नॉर्मल यूजर्स के लिए खतरनाक हैं, उतनी ही ज़्यादा आपके जैसे बिजनेस ओनर्स के लिए भी हैं। आप गूगल माई बिजनेस के सारे रूल्स और रेगुलेशंस फॉलो करते रह जाते हैं और कोई अपनी लिस्टिंग में कीवर्ड ज़्यादा ऐड करके ज़्यादा रैंक ले जाता है। कई लोग इसका मतलब ये निकाल लेते हैं कि उन्हें भी अपनी लिस्टिंग के नाम में, टाइटल में कीवर्ड्स को ऐड कर लेना चाहिए, लोकेशन को ऐड कर लेना चाहिए, बट ऐसा करना आपके लिए ख़तरनाक हो सकता है, आपकी लिस्टिंग सस्पेंड हो सकती है। इसलिए अपने बिजनेस को रिस्क में डाले बिना अपने Competitors की लिस्टिंग को ठीक करना ज़्यादा समझदारी का काम है। सो देखते हैं ये तीन तरीके क्या हैं। Number one, suggest edit button. ये बटन हर लिस्टिंग के साथ मिलता है। बटन से मेरा मतलब है कि ये टेक्स्ट लिंक इस तरह का। ये सजेस्ट एडिट बटन हर लिस्टिंग के साथ दिखाई देता है और सभी को दिखाई देता है। आप किसी की भी लिस्टिंग के साथ बने हुए इस सजेस्ट एडिट बटन को यूज कर सकते हैं और कोई भी आपकी लिस्टिंग के सामने बने हुए इस सजेस्ट एडिट बटन को यूज कर सकता है। सजेस्ट एडिट बटन को यूज करके आप किसी लिस्टिंग के नाम, एड्रेस, कैटेगरी और फोन नंबर में चेंज के लिए सजेशन दे सकते हैं या फिर लिस्टिंग को कई रीजंस के चलते बंद करने का सजेशन भी दे सकते हैं। इससे पहले कि हम सारे ऑप्शंस को एक एक करके समझें, आपको ये समझना जरूरी है कि आखिर ये सजेस्ट एडिट फंक्शन काम कैसे करता है। जब आप इस सजेस्ट एडिट बटन को यूज करना चाहते हैं तो आपको किसी गूगल अकाउंट से लॉगिन करना कंपलसरी होता है। हर गूगल अकाउंट का गूगल मैप्स पर एक रेपुटेशन लेवल होता है। ये रेपुटेशन लेवल इस बात पर डिपेंड करता है कि उस अकाउंट ने कितने एडिट्स किए हैं, कितने रिव्यू दिए हैं, कितने पिक्चर्स अपलोड किए हैं एंड सो ऑन। जितना ज़्यादा आप गूगल मैप्स पर कंट्रीब्यूट करेंगे, जितना आपका योगदान होगा, उतना ही ज़्यादा रेपुटेशन लेवल बढ़ेगा और जितना ज़्यादा ये रेपुटेशन लेवल बढ़ेगा उतना ही ज़्यादा चांसेस होगा इस बात का कि आपका जो एडिट है, जो आप सजेस्ट एडिट कर रहे हैं, वो सक्सेसफुली एक्सेप्ट कर लिया जाएगा। गूगल मैप्स का सिस्टम ऑटोमेटिकली पहले से कलेक्टेड इंफॉर्मेशन, एडिट सजेस्ट करने वाले की रेपुटेशन और बाकी कई सारे फैक्टर्स को देखकर ये डिसाइड करता है किसी एडिट को एक्सेप्ट करना है या रिजेक्ट करना है। सो गूगल मैप्स पर कंट्रीब्यूट करिए, इमेजेस अपलोड करिए, 250 से 300 वर्ड्स के रिव्यूज पोस्ट करिए, जिससे आपके गूगल मैप्स अकाउंट का रेपुटेशन लेवल बढ़े और जिससे आप जो भी एडिट सजेस्ट करें वो ज़्यादा जल्दी पास हो सके।
सो, इतने इंट्रोडक्शन के बाद अब देखते हैं कि सजेस्ट एडिट बटन के क्या फंक्शंस हैं, क्या ऑप्शंस हैं। सजेस्ट एडिट बटन पर क्लिक करिए और अब आपको दो ऑप्शन दिखाई देंगे। नंबर एक चेंज नेम और अदर डिटेल्स, नंबर दो रिमूव दिस प्लेस। पहले हम क्लिक करते हैं चेंज नेम और अदर डिटेल्स पर, दूसरे ऑप्शन को रिमूव दिस प्लेस को इसके बाद देखेंगे। तो चेंज नेम और अदर डिटेल्स पर क्लिक करने के बाद आपको इस तरह का विंडो दिखाई देता है। यहाँ आप लिस्टिंग या लोकेशन के नाम, उसके नाम के लोकल लैंग्वेज में ट्रांसलेशन, कैटेगरी, लोकेशन, मैप्स पर उसकी पोजीशन, खुलने या बंद होने के टाइम, फोन नंबर, वेबसाइट के लिंक, ओपनिंग डेट और डिस्क्रिप्शन को चेंज कर सकते हैं। अगर आप कोई फोटो पब्लिश करना चाहते हैं तो आप इस ऐड अ फोटो बटन को यूज कर सकते हैं और फोटो को पब्लिश कर सकते हैं। कुछ लिस्टिंग्स के साथ आपको थोड़े और ऑप्शन मिल सकते हैं जो कैटेगरी के ऊपर डिपेंड करता है। चेंजेस करने के बाद आपको क्लिक करना है सेंड बटन पर और फिर गूगल मैप्स का ऑटोमेटिक सिस्टम आपके दिए हुए सजेशन को इवेल्युएट करेगा और डिसाइड करेगा कि आपका सजेस्ट किया हुआ एडिट पास करना है या नहीं। अगर आपका सजेशन पास हो जाता है तो आपको इस तरह का ईमेल गूगल मैप से मिलेगा, वरना कुछ नहीं। सो ये था first option suggest an edit button का। दूसरा ऑप्शन है रिमूव दिस प्लेस। इस ऑप्शन को यूज करके आप किसी लिस्टिंग को बंद करने या हटाने का सजेशन गूगल को दे सकते हैं। इसको भी चेक करते हैं, क्लिक करते हैं रिमूव दिस प्लेस ऑप्शन पर और अब आपको इस तरह का विंडो दिखाई देगा। सबसे पहले आपको सेलेक्ट करना होगा लिस्टिंग क्लोज करने का रीजन। अगर ये लोकेशन हमेशा के लिए बंद हो चुकी है तो परमानेंटली क्लोज सेलेक्ट करिए। अगर ये लोकेशन टेम्परेरीली कुछ दिनों के लिए बंद है, रेनोवेशन हो रहा है या किसी और रीजन से, तो टेम्परेरीली क्लोज्ड ऑप्शन को सेलेक्ट करिए। अगर किसी ऐसे बिजनेस की लिस्टिंग है जो उस लोकेशन पर कभी था ही नहीं और लिस्टिंग ऐसे ही बना दी गई थी, तो नेवर एग्जिस्टेड को सिलेक्ट करिए। जिस भी बिजनेस की लिस्टिंग उस लोकेशन पर थी, अगर वो किसी और लोकेशन पर शिफ्ट हो चुका है तो moved to a new location पर सिलेक्ट करिए। अगर किसी लिस्टिंग की लोकेशन पर किसी का अपना घर या प्राइवेट प्रॉपर्टी है तो प्राइवेट प्लेस और होम सेलेक्ट करिए। और अगर लिस्टिंग फेक है लेकिन ऊपर दिए हुए किसी ऑप्शन में भी फिट नहीं होती है तो स्पैम, फेक और ऑफेंसिव को क्लिक करिए। अगर ये लिस्टिंग किसी दूसरी लिस्टिंग की डुप्लीकेट है तो डुप्लीकेट ऑफ अनदर प्लेस को सिलेक्ट करिए। और अगर कोई लीगल इशू है, जैसे लिस्टिंग की लोकेशन पर कोई प्रॉपर्टी का केस है या बिजनेस के नाम से रिलेटेड कोई कॉपीराइट केस है, तो आप लीगल इश्यूज को सिलेक्ट कर सकते हैं। जो भी रीजन आप इस ड्रॉप डाउन में भी सिलेक्ट कर रहे हैं उससे रिलेटेड अगर कोई प्रूफ या पिक्चर आप प्रोवाइड करना चाहते हैं तो आप इस ऐड अ फोटो बटन को यूज करके फोटो भी अपलोड कर सकते हैं और फिर क्लिक करिए सेंड बटन पर। एक और इंपॉर्टेंट बात जो आपको याद रखनी चाहिए वो ये है कि जब आप एडिट करते हैं तो लिस्टिंग के ओनर को ये नहीं पता चलता है कि ये एडिट किसने किया है, लेकिन जब भी आप ऐड अ फोटो ऑप्शन को यूज करके फोटो अपलोड करते हैं तो ये फोटो उस लिस्टिंग के साथ दिखाई देती है और फोटो के साथ आपके अकाउंट का नाम और प्रोफाइल पिक्चर भी दिखाई देता है। सो हमेशा ध्यान में रखिए कि फोटो अपलोड करने से पहले आपको देखना है कि क्या आप अपना नाम पब्लिश करना चाहते हैं। सेंड बटन प्रेस करने के बाद बाकी सारे एडिट सजेशन की तरह ये भी सजेशन गूगल मैप सिस्टम के पास जाएगा और सिस्टम डिसाइड करेगा कि आपका सजेशन मानना है या नहीं।
So suggest and edit button के इन दो ऑप्शंस को यूज करके आप किसी ऐसी लिस्टिंग को ठीक कर सकते हैं या हटवा सकते हैं जो गूगल माई बिजनेस की पॉलिसीज को वायलेट कर रही थी। बट जैसा मैंने अभी बताया, इस ऑप्शन से आपको कितनी सक्सेस मिलेगी, आपकी कंप्लेंट सुनी जाएगी या नहीं, ये काफ़ी हद तक इस बात पर डिपेंड करता है कि आपका गूगल मैप्स का अकाउंट, उसकी रेपुटेशन लेवल क्या है। इसलिए अब हम देखेंगे दूसरा ऑप्शन। रिमेंबर, मैंने आपको वीडियो के शुरू में बताया था कि हम इस वीडियो में तीन तरीके देखेंगे। फर्स्ट तरीका था सजेस्ट एंड एडिट बटन का और दूसरा ऑप्शन आता है अब। नंबर दो, पॉलिसी वायलेट करने वाली लिस्टिंग को हटाने का दूसरा ऑप्शन है business redressal complaint form. Suggest and edit button पर गूगल मैप्स की एल्गोरिदम्स एक्शन लेती हैं, but business redressal complaint form Google के रियल एम्प्लॉयज हैं उनके पास जाता है। इस ऑप्शन को यूज करने के लिए ये ज़रूरी है कि आप जिस लिस्टिंग की भी कंप्लेंट कर रहे हैं उसके पॉलिसी वायलेट करने से आपके बिजनेस का या आपके क्लाइंट के बिजनेस का कोई नुकसान हो रहा हो। Business redressal complaint form एक लंबा सा लिंक है इसका, जिसको आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से नोट कर सकते हैं। इस पेज पर जाने के बाद आपको एक छोटा सा ये फॉर्म फिल करना होगा। सबसे पहले दीजिए अपना नाम, अपना ईमेल आईडी और फिर उस बिजनेस का नाम जिस पर उस लिस्टिंग की वजह से बुरा असर पड़ रहा है, जिसकी रिपोर्ट आप करने जा रहे हैं। इसके बाद आपको बताना होगा कि आप लिस्टिंग के किस पार्ट के लिए कंप्लेंट करना चाहते हैं। अगर लिस्टिंग के नाम यानी कि टाइटल में गूगल माई बिजनेस की पॉलिसी को वायलेट किया जा रहा है तो इस ड्रॉप डाउन में से टाइटल सेलेक्ट करिए। अगर एड्रेस या फोन नंबर में प्रॉब्लम है तो एड्रेस या फोन नंबर सेलेक्ट करिए और अगर वेबसाइट में कोई प्रॉब्लम है तो ड्रॉप डाउन में से सेलेक्ट करिए लास्ट ऑप्शन वेबसाइट। इसके बाद इस टेक्स्ट फील्ड में उस लिस्टिंग का पब्लिक यूआरएल पेस्ट कर दीजिए। पब्लिक यूआरएल निकालना बेहद आसान है। आपको उस बिजनेस को नॉर्मल गूगल सर्च पेज पर जाकर सर्च करना है और जब आप इस तरह से लिस्टिंग आपको दिखाई दे तो इस एक्सपैंड बटन पर क्लिक करिए और फिर लिस्टिंग एक नए पेज पर फुल स्क्रीन मोड में ओपन होगी। इस पेज का जो भी यूआरएल है वही इस लिस्टिंग का पब्लिक यूआरएल होगा। आप इसे कॉपी करके इस बॉक्स में पेस्ट कर दीजिए। अगर किसी बिजनेस ने एक से ज्यादा लिस्टिंग्स में पॉलिसी वायलेट की हैं या एक से ज़्यादा लिस्टिंग्स बना रखी हैं तो आप इन सारी लिस्टिंग्स के पब्लिक यूआरएल को एक ही फॉर्म में दे सकते हैं इस ऐड एडिशनल टेक्स्ट लिंक पर क्लिक करके। जितनी बार आप इस ऐड एडिशनल लिंक पर क्लिक करेंगे एक टेक्स्ट बॉक्स अपने आप प्रकट हो जाएगा और आप नई फेक लिस्टिंग का पब्लिक यूआरएल यहाँ पेस्ट कर सकते हैं। अगर आप कोई एडिशनल डॉक्यूमेंट देना चाहते हैं तो इस चूज फाइल्स पर क्लिक करके आप अपनी फाइल को अपलोड कर सकते हैं। इसके बाद ये लास्ट टेक्स्ट एरिया बॉक्स है जिसमें आप अपनी कंप्लेंट को डिटेल में एक्सप्लेन कर सकते हैं, जिससे गूगल को आपकी कंप्लेंट समझने में आसानी हो। कोशिश करिए कि आप क्लियर वर्ड्स में आसानी से अपनी कंप्लेंट समझाएं। Keep it simple, keep it short. इसके बाद क्लिक करिए सबमिट बटन पर और फिर दो से तीन हफ्तों के अंदर गूगल माई बिजनेस टीम आपके इस फॉर्म पर एक्शन ले लेगी।
इस फॉर्म को स्पेसिफिकली गूगल माई बिजनेस की कंप्लेंट्स को सॉल्व करने के लिए बनाया गया है और अधिकतर केसेस में इस फॉर्म से इश्यूज रिजॉल्व हो जाते हैं। सो ये था सेकंड तरीका गूगल माई बिजनेस पर ख़राब स्पैम लिस्टिंग से निपटने का। अब आते हैं थर्ड ऑप्शन की तरफ, जो गूगल की टेक्निकल टीम तक आपकी कंप्लेंट को पहुंचा सकता है। इसको यूज़ करने का कोई डायरेक्ट ऑप्शन नहीं है, ना जीएमबी में ना ही किसी फॉर्म में। आप सिंपल गूगल मैप्स पर जाइए और फिर उस लिस्टिंग को सर्च करिए जिसकी कंप्लेंट आप करना चाहते हैं। लिस्टिंग के जिस पार्ट की कंप्लेंट आपको करनी है उसको व्यू में सामने करिए और फिर इस हैमबर्गर मेन्यू पर क्लिक करिए और फिर नीचे थोड़ा स्क्रॉल करके आइए और इस सेंड फीडबैक बटन पर क्लिक करिए और इसके बाद क्लिक करिए योर ओपिनियंस अबाउट मैप्स पर। आपको इस तरह का लोडिंग स्क्रीनशॉट विंडो दिखाई देगा। थोड़ा वेट करिए और एक बार स्क्रीनशॉट जब लोड हो जाए तो आपको इस तरह का विंडो दिखाई देगा। नाउ इस पूरे स्क्रीनशॉट में आप जिस भी चीज़ की तरफ गूगल मैप्स टीम का ध्यान ले जाना चाहते हैं उसको स्पेशली मार्क करना ज़रूरी है। इसके लिए गूगल ने खुद ही एक टूल प्रोवाइड किया हुआ है। आपको क्लिक करना होगा इस क्लिक टू हाईलाइट और हाइड ऑप्शन पर, फिर इस येलो स्क्वायर पर क्लिक करिए अगर ये ऑलरेडी क्लिक नहीं है तो। इसके बाद आपको अपने माउस से उस एरिया पर क्लिक करके ड्रैग करना है जिसकी कंप्लेंट आप करना चाहते हैं। एक ही पेज पर अगर आपको एक से ज़्यादा हाईलाइट बॉक्स बनाने हैं तो आप बना सकते हैं और किसी अगर गलत लोकेशन पर ये बॉक्स बन गया है तो उसको हटाने के लिए आप उसके ऊपर माउस लेकर जाएंगे तो इस तरह से छोटा सा क्रॉस का बटन दिखाई देगा, इसको क्लिक करिए और वो हट जाएगा। इसके बाद क्लिक करिए डन बटन पर और अभी जो स्क्रीनशॉट का प्रीव्यू आपको दिखाई दे रहा है उसमें आप देख सकते हैं कि आपके हाईलाइटेड एरिया दिखाई दे रहे हैं। अब आपको इस टेक्स्ट एरिया में अपनी कंप्लेंट को सिंपल और शॉर्ट तरीके से समझाना है और इसके बाद जस्ट चेक करिए कि ये इंक्लूड स्क्रीनशॉट नाम का चेक बॉक्स टिक है। ये बाय डिफॉल्ट टिक रहता है, बट एक बार चेक कर जरूर कर लेना चाहिए और फिर क्लिक करिए सेंड बटन पर। इस ऑप्शन से जो भी कंप्लेंट फॉर्म आप फिल करते हैं उस पर एक्शन होने में चार हफ्ते तक का टाइम लग सकता है, इसलिए थोड़ा वेट करिए, बट आपके कंपेटिटर की फेक या स्पैम लिस्टिंग्स हट जाएंगी। सो, अब आपके पास स्पैम या फेक लिस्टिंग को हटाने के एक नहीं तीन ऑप्शन हैं। इन्हें यूज करिए और अपनी या अपने क्लाइंट्स की लिस्टिंग्स की रैंक को बढ़ाइए। स्पैम भगाइए, बिजनेस बढ़ाइए। Thank you so much for watching this video. I am Amit Tiwari for Amit Tiwari dot net and I will see you next time. Take care.